Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करेंगे क्लास 9 के science chapter is matter around us pure को। स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का पार्ट 2 वीडियो है। अगर आपने अब तक पार्ट 1 को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक है, जो फर्स्ट टॉपिक है, हम एक ऐसे मिक्सचर को कैसे सेपरेट करेंगे जिसमें दो इमिसिबल लिक्विड्स हैं। इमिसिबल का मतलब ऐसे लिक्विड्स जो एक दूसरे में घुलते नहीं हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने केरोसिन ऑयल और वाटर का मिक्सचर लिया है, तो इसको कैसे सेपरेट करेंगे? By using separating funnel. Separating funnel को यूज करके हम इस मिक्सचर को सेपरेट करेंगे। देखिए, केरोसिन ऑयल और जो वाटर है ये इमिसिबल लिक्विड्स हैं क्योंकि ये लेयर्स बना लेते हैं। ये देखिए, ऊपर केरोसिन ऑयल है और नीचे वाटर है, इन दोनों ने लेयर्स बना रखी हैं, अच्छे से एक दूसरे के अंदर घुले हुए नहीं हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इस स्टॉप कॉक को हटाएंगे और वाटर को नीचे फ्लो करने देंगे। यहाँ पे हम नीचे एक बीकर लगा देंगे। जैसे ही वाटर पूरा नीचे चला जाएगा और केरोसिन ऑयल अपने लास्ट तक आ जाएगा, तब हम स्टॉप कॉक को बंद कर देंगे। तो इससे क्या होगा, वाटर तो नीचे आ जाएगा और केरोसिन ऑयल जो है वो सेपरेटिंग फनल के अंदर रह जाएगा। तो इस तरीके से हम दो इमिसिबल लिक्विड्स को सेपरेट कर पाएंगे। आगे आता है, इस टेक्निक का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है प्रैक्टिकल लाइफ में। ऑयल और वाटर के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए, आयरन को उसके ओर से सेपरेट करते हुए जो स्लैग है वो ऊपर से निकाला जाता है इसी मेथड का यूज करके मोल्टन आयरन के ऊपर से। दरअसल होता क्या है, जब आयरन निकाला जाता है उसके ओर से तो नीचे तो होता है मोल्टन आयरन, पिघला हुआ लोहा, और ऊपर होता है स्लैग जो कि काफी लाइट होता है, झाग जैसा। तो इसी सेपरेटिंग फनल की हेल्प से ही स्लैग को और मोल्टन आयरन को अलग अलग किया जाता है। इस प्रिंसिपल को तभी यूज किया जा सकता है जब दो लिक्विड्स आपस में इमिसिबल हों और वो एक दूसरे के साथ लेयर्स बनाते हों, एक दूसरे में घुलते ना हों। अब आगे आता है, हमें साल्ट और कैम्फोर इन दोनों को अलग करना है। तो यहाँ पे जो टेक्निक है स्टूडेंट्स, ये वाली जो टेक्निक है, ये टेक्निक वहां पे यूज की जाती है जहां पे दोनों में से कोई एक मटेरियल सब्लिमेबल सब्सटेंस हो। सब्लिमेबल का मतलब सॉलिड से डायरेक्टली गैस में बदल जाए गर्म किए जाने पे। एक ऐसा सब्सटेंस अगर हमें सेपरेट करना है तो उसके लिए हम सब्लिमेशन प्रोसेस का यूज करेंगे। जैसे सॉल्ट और कैम्फर के मिक्सचर की हम बात करें तो सॉल्ट सबलाइम नहीं होता है, कैम्फोर हो जाता है। हीट करने पे कैम्फोर जो होता है वो क्या बन जाता है, गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और सॉल्ट जो है वो सॉलिड में ही रहता है। ठीक है, आगे देखिए, तो यहाँ पे हमने क्या किया, अभी यहाँ पे हमने ये सेटअप तैयार किया है। ठीक है, इस सेटअप में हमने देखिए क्या किया है। इस सेटअप में हमने पहले तो एक सेपरेटिंग फनल लिया है।
हमने एक फनल लिया है, उस फनल के नीचे हमने एक बर्नर लिया है। एक चाइना डिश के अंदर, ये देखिए यहाँ पे एक चाइना डिश है, चाइना डिश के अंदर हमने उस मिक्सचर को डाल दिया है। कौन से मिक्सचर को डाला है? सॉल्ट और कैम्फर के मिक्सचर को हमने चाइना डिश के अंदर डाल दिया है। और इस चाइना डिश के ऊपर हमने एक कीप को, एक फनल को उल्टा करके, ये देखिए फनल को उल्टा करके रख दिया है और फनल के ऊपर वाले हिस्से को बंद करने के लिए हमने उसमें कॉटन डाल दिया है ताकि कोई भी गैस जो निकले वो बाहर ना जाए। अब इतना सेटअप तैयार कर देने के बाद आपको इस मिक्सचर को नीचे से गर्म करना है। गर्म करने के बाद क्या होगा, जो कैम्फर है, कैम्फर क्योंकि वोलेटाइल है तो क्या होगा, ये डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाएगा, सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाएगा, सबलाइम हो जाएगा ये। और जब ये गैस में चेंज होगा, क्योंकि इसके पास बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है, तो ये यहाँ पे फनल के साइड्स में दिखाई दे रहा होगा, वो फनल के साइड्स में इकट्ठा हो जाएगा और जो सॉल्ट है वो नीचे रह जाएगा। तो इस तरीके से हम सब्सटेंस को, सॉल्ट और कैम्फर को सेपरेट कर सकते हैं। आगे हमारा जो टेक्निक है that is the dye in black ink का सिंगल कलर। जो ब्लैक इंक आप अपने घरों में या कहीं भी इस्तेमाल करते हैं, क्या वो सिंगल कलर ब्लैक कलर की ही बनी होती है या फिर उसके अंदर बहुत सारे कलर्स होते हैं? तो इसका जवाब है कि उसके अंदर बहुत सारे कलर्स को मिक्स करके ब्लैक इंक बनाई जाती है। तो इस सेपरेशन टेक्निक में हम किसी भी इंक के अलग अलग कंपोनेंट्स को सेपरेट करना सीखेंगे। देखिए हमारे घर में या कहीं पे भी यूज होने वाली ज्यादातर इंक्स में, ज्यादातर डाइज में कई सारे कलर्स मिक्सड अप होते हैं। तो उन इंडिविजुअल कलर्स को सेपरेट कैसे किया जाए, तो उस टेक्निक का नाम होता है क्रोमेटोग्राफी टेक्निक। ठीक है, यहाँ पे देखिए वैसे तो क्रोमेटोग्राफी के कई टाइप्स होते हैं, लेकिन जो सबसे फेमस टाइप है और जो क्लास 9 के सिलेबस में आता है वो है पेपर क्रोमेटोग्राफी। पेपर क्रोमेटोग्राफी कैसे किया जाता है ये मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो आप एक फिल्टर पेपर लेंगे। फिल्टर पेपर के ऊपर आप एक पेंसिल से लाइन ड्रॉ करेंगे। स्टूडेंट्स ध्यान रखें, पेंसिल से लाइन ड्रॉ करना है आपको, इंक पेन, फाउंटेन पेन या किसी भी तरह के पेन का यूज नहीं करना है, क्योंकि पेन की जो इंक है वो हमारे एक्सपेरिमेंट में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, इसलिए आपको पेंसिल से मार्क लगाना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, उसी मार्क के ऊपर एक इंक का स्पॉट लगा देना। जिस इंक के कलर्स को आप सेपरेट करना चाहते हैं उस इंक के एक छोटे से ड्रॉप को आप उस लाइन के सेंटर में रख देंगे। ठीक है, या फिर स्केच पेन से गाढ़ा सा मार्क लगा देंगे यहाँ पे, या इंक का एक ड्रॉप डाल देंगे। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ये जो पेपर था ये पेपर हमने तैयार कर लिया है। अब अगला काम आपको क्या करना है, आपको एक जो है एक जार या एक ग्लास लेना है और उसमें इस पेपर को डाल देना है।
और उस ग्लास में थोड़ा सा पानी डालना है, उस जार में थोड़ा सा पानी डालना है। ध्यान रखें पानी जो है वो इस पेंसिल से बनी हुई लाइन से नीचे रहना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। कुछ वक्त के लिए आपको इस सेटअप को, जो ये सेटअप बना रखा है, इस सेटअप को आपको अनडिस्टर्ब्ड छोड़ देना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो ये इंक का स्पॉट था इसमें से ऊपर की तरफ कलर्स दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। क्या होगा, जैसे मान लीजिए ये पेपर है हमारा, तो इस पेपर के इस हिस्से में कोई और कलर दिखाई देगा, इस हिस्से में कोई और कलर दिखाई देगा, इस हिस्से में कोई और कलर दिखाई देगा। तो कलर्स जो इंक में जितने भी कलर्स थे वो सारे सेपरेट हो जाएंगे। दरअसल हमने इस एक्सपेरिमेंट में कैसे कलर्स को सेपरेट किया वो मैं आपको बताता हूं। देखिए, जो डाई में या इंक में अलग अलग कलर्स थे उनकी वाटर सोल्यूबिलिटी, पानी में घुलने की एबिलिटी अलग अलग थी। जो पानी में ज्यादा घुल रहा था वो कलर ऊपर तक गया और यहां पे जाके वो दिखाई दिया। जो कलर पानी में सबसे कम घुल रहा था वो इस लाइन के नजदीक, पेंसिल वाली लाइन के नजदीक ही आपको दिखाई दे जाएगा। तो जब ये जो पानी है नीचे, ये पानी जब ऊपर की तरफ चढ़ेगा इस पेपर पे, फिल्टर पेपर पे, तो अपने साथ इंक के पार्टिकल्स को, इंक के कंपोनेंट्स को भी लेके जाएगा। और जो कंपोनेंट, जो कलर पानी में कम सोल्यूबल होगा वो पेपर में नीचे छूट जाएगा, पानी के साथ ऊपर नहीं जा पाएगा। और जो कलर पेपर पानी में ज्यादा सोल्यूबल होगा वो पेपर के ऊपर वाले हिस्से तक जा पाएगा। तो इस टेक्निक की हेल्प से हम इंक के अलग अलग कंपोनेंट्स को, अलग अलग कलर्स को सेपरेट कर सकते हैं। और क्रोमेटोग्राफी का मतलब भी यही है, क्रोमा का मतलब होता है कलर, तो कलर्स को सेपरेट करने की टेक्निक क्रोमेटोग्राफी। वैसे तो आजकल क्रोमेटोग्राफी का इस्तेमाल कई फील्ड्स में कई जगह किया जाता है, लेकिन शुरू में जब इसको इस्तेमाल करना शुरू किया गया था तब इसको क्योंकि इंक के पार्ट्स को, इंक के कंपोनेंट्स को सेपरेट करने के लिए ही यूज किया जाता था, इसलिए इसका नाम क्रोमेटोग्राफी रख दिया गया। अब इसकी एप्लीकेशंस के बारे में हम पढ़ें तो इसको किसी भी डाई के कलर्स को सेपरेट करने के लिए, नेचुरल कलर के पिगमेंट्स को सेपरेट करने के लिए और ब्लड के अंदर ड्रग्स का पता लगाने के लिए किया जाता है। आगे हमें हमारा आता है दो मिसिबल लिक्विड्स। अब की बार हमारे पास मिसिबल यानी दो ऐसे लिक्विड्स जो एक दूसरे के अंदर मिक्स हो जाते हैं और लेयर्स नहीं बनाते, उन लिक्विड्स को हम कैसे सेपरेट करेंगे वो हमें पढ़ना है। तो उन लिक्विड्स को सेपरेट करने वाली प्रोसेस का नाम है डिस्टिलेशन प्रोसेस। ठीक है, ध्यान रखें, मिसिबल लिक्विड्स यानी एक दूसरे के अंदर अच्छी तरह से घुल जाने वाले लिक्विड्स को सेपरेट करने की प्रोसेस का नाम है डिस्टिलेशन प्रोसेस। अब डिस्टिलेशन प्रोसेस के दौरान कौन से लिक्विड्स को सेपरेट किया जा सकता है वो ध्यान रखें। कौन कौन से लिक्विड्स होते हैं? पहली बात तो लिक्विड्स मिसिबल होने चाहिए, पहला पॉइंट।
First point. Second point क्या है कि ऐसे लिक्विड्स होने चाहिए जो गर्म करने पे डिकम्पोज ना हो, यानी the liquids should not undergo any chemical reaction upon heating. Heat करने पे उन दोनों लिक्विड्स की कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट क्या है, उन दोनों के बॉइलिंग पॉइंट में कम से कम 25 डिग्री सेल्सियस का या 25 केल्विन का, 25 केल्विन का फर्क जरूर होना चाहिए। तो जो दो लिक्विड्स इन तीनों कंडीशंस को फुलफिल करते होंगे, उन लिक्विड्स के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए हम डिस्टिलेशन प्रोसेस का यूज कर सकते हैं। देखिए अब ये डिस्टिलेशन प्रोसेस का सेटअप है, आपके सामने जो फिगर है ये सेटअप है हमारा। इस सेटअप में हमने क्या किया, एक तो बर्नर लिया है, बर्नर के ऊपर एक राउंड बॉटम फ्लास्क लिया है। इस फ्लास्क में हमने उस मिक्सचर को, ये देखिए ये जो है ये वो मिक्सचर है, ठीक है, for example acetone and water का, एसीटोन एंड वाटर का मिक्सचर है ये। ये थर्मोमीटर है जो कि टेम्परेचर मापने के लिए है। ये जो है स्टूडेंट्स ये कंडेंसर है, कंडेंसर है, ये कैसे काम करता है वो मैं आपको प्रोसेस के दौरान समझाऊंगा। और ये एक बीकर है जिसमें एक लिक्विड सेपरेट होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल एसीटोन और वाटर हमने लिया, तो पहले जब हम लिक्विड को हीट करेंगे तो थर्मोमीटर से रीडिंग हम मेजर करते रहेंगे। तो एसीटोन का क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट काफी कम होता है तो वाटर तो हीट होता रहेगा, लेकिन एसीटोन क्या हो जाएगा, बॉइल हो जाएगा, गैसियस फॉर्म में चेंज हो जाएगा। गैसियस फॉर्म में चेंज होगा तो वो ऊपर की तरफ राइज करेगा, जबकि पानी नीचे ही रहेगा, क्योंकि पानी बॉइल तब होगा जब उसका बॉइलिंग पॉइंट क्रॉस हो जाएगा तब, या उसका बॉइलिंग पॉइंट रीच कर जाएगा तब। तो एसीटोन पहले बॉइल करके पहले वेपर्स बना लेता है, इसलिए वो ऊपर की तरफ जाता है। और जब वो इस कंडेंसर में से गुजरता है बच्चों, जब वो इस कंडेंसर में से गुजरता है तो वो गैस से दोबारा लिक्विड बन जाता है। क्यों बन जाता है? क्योंकि इस कंडेंसर के आसपास, ये देखिए आसपास, यहां पे आसपास कोल्ड वाटर फ्लो कर रहा है। यहां से कोल्ड वाटर अंदर जाता है और यहां से वाटर जो है वो बाहर आता है। तो ठंडा पानी गर्म हुए एसीटोन को दोबारा से नॉर्मल टेम्परेचर पे लाके लिक्विड बना देता है और लिक्विड एसीटोन को यहाँ पे इस बीकर में इकट्ठा किया जा रहा है और यहाँ पे राउंड बॉटम फ्लास्क में पानी रह जाएगा। थर्मोमीटर से आप रीडिंग ले सकते हैं कि रीडिंग कितनी हुई है। एसीटोन और वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हमें पता ही होगा अगर हम मिक्सचर्स को सेपरेट कर रहे हैं तो। ये था स्टूडेंट्स डिस्टिलेशन प्रोसेस। आगे आता है, अगला प्रोसेस आता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। अब फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में और डिस्टिलेशन में क्या फर्क है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन और डिस्टिलेशन में सबसे बड़ा फर्क तो ये है कि जहां 25 केल्विन का जो बार था डिस्टिलेशन प्रोसेस में, वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में नहीं है।
दो ऐसे लिक्विड्स जिनके बॉइलिंग पॉइंट्स का डिफरेंस 25 केल्विन से कम है, उनको भी सेपरेट किया जा सकता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड के द्वारा। इसके अलावा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड का इस्तेमाल अक्सर तब किया जाता है जब दो से ज़्यादा यानी मल्टीपल लिक्विड्स एक दूसरे के अंदर घुले हुए हों। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, पेट्रोलियम में से पेट्रोल, डीजल, असफल्ट, बिट्यूमिन, ये सारी चीज़ों को सेपरेट करने के लिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड का ही यूज किया जाता है। इसके अलावा बच्चों, हमारे आसपास की जो हवा है इसमें से अगर आपको अलग अलग गैसेस को अलग करना है, जैसे आसपास की हवा में से आप ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन सबको अगर आप अलग अलग करना चाहते हैं तो भी हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड का ही यूज कर सकते हैं। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड में क्या होगा बच्चों, ध्यान दें, डिस्टिलेशन और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में एक ही फर्क है सेटअप में। इसका ये जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये डिस्टिलेशन में नहीं था, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में है। इस पार्ट को कहा जाता है फ्रैक्शनेटिंग कॉलम। ये कुछ नहीं होता इसमें, इसमें सिर्फ एक कंटेनर होता है, उसके अंदर ग्लास बीड्स, कंचे टाइप के, गोल गोल कंचे टाइप के कुछ सब्सटेंसेस भरे होते हैं जो कि सरफेस एरिया प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और लिक्विड्स जल्दी, जो गैसेज नीचे से बॉइल होकर जो गैस आती है वो फटाफट लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाती है। और जो 25 केल्विन का डिफरेंस चाहिए था डिस्टिलेशन में, वो अब नहीं चाहिए होता इस फ्रैक्शनेटिंग कॉलम का यूज करने की वजह से। तो होगा क्या, मान लीजिए इसके अंदर मिक्सचर में बहुत सारे, मान लीजिए चार अलग अलग बॉइलिंग पॉइंट्स वाले, मतलब बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस तो होना चाहिए बच्चों, चाहे वो 4 डिग्री सेल्सियस का हो, चाहे 5 का हो, चाहे उससे कम हो, बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस होना जरूरी है इसमें। जहां डिस्टिलेशन में बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस 25 केल्विन होना चाहिए था कम से कम, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस तो होना चाहिए, लेकिन वो 4-5 डिग्री सेल्सियस का भी होगा तो भी चलेगा। तो सबसे पहले जिस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होगा वो वेपर्स में चेंज होगा। इस फ्रैक्शनेटिंग कॉलम और इस कंडेंसर की हेल्प से वो लिक्विड बनेगा और यहां पे इस बीकर में इकट्ठा हो जाएगा। फिर हम टेम्परेचर को नोट कर लेंगे। जब वो लिक्विड आना बंद हो जाएगा तब दूसरा लिक्विड वेपराइज होना शुरू होगा, फिर हम दूसरे को ऐसे इकट्ठा कर लेंगे, बीकर को बदल लेंगे हम। पहला लिक्विड पूरा आ गया, हमने टेम्परेचर देख लिया, हाँ भाई पहले लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट क्रॉस हो गया। फॉर एग्जाम्पल पहले लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट 25 डिग्री सेल्सियस था सपोज, दूसरे का बॉइलिंग पॉइंट 30 डिग्री सेल्सियस है, तीसरे का बॉइलिंग पॉइंट 35 है, चौथे का बॉइलिंग पॉइंट 50 है, मान लीजिए चार लिक्विड है। तो जैसे ही टेम्परेचर 26 27 तक पहुंचेगा तो हम क्या करेंगे, इस बीकर को बदल देंगे और दूसरा बीकर लगा देंगे, क्योंकि हमें पता है कि टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से क्रॉस कर चुका है, यानी पहले वाला जो लिक्विड था वो सारा गैस बनके मिक्सचर में से निकल चुका है, वो अब मिक्सचर के अंदर नहीं बचा। ऐसे ही जब थर्मोमीटर का टेम्परेचर 31-32 डिग्री सेल्सियस के आसपास आ जाएगा तब हम दोबारा से इस बीकर को बदल देंगे, नया बीकर लगा देंगे, क्योंकि हमें पता है कि जो दूसरा लिक्विड था जिसका कि बॉइलिंग पॉइंट 30 डिग्री सेल्सियस था, अब वो कंप्लीट खत्म हो चुका है मिक्सचर में से।
अब आगे देखिए, अब ये जो प्रोसेस आपके सामने, ये जो डायग्राम आपके सामने दिया गया है, इस डायग्राम की में सेटअप बता रखा है, वो सेटअप बता रखा है जिसकी हेल्प से हम एयर के अंदर मौजूद अलग अलग गैसेस को सेपरेट कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको एयर को फिल्टर करना होगा ताकि एयर के अंदर स्मोक, डस्ट या इस तरह के कुछ पार्टिकल्स हैं तो वो बाहर ही रह जाएं। उसके बाद आप एयर को प्रेशर डाल के कंप्रेस करेंगे, एयर को कंप्रेस करेंगे। उसके बाद एयर को आप क्या करेंगे, यहाँ पे एयर को कूल करेंगे, तो कोल्ड एंड कंप्रेस्ड एयर अब हमें मिलेगी। ठीक है, एयर को हमने कंप्रेस किया और फिर एयर को हमने कूल किया तो हमें मिली कोल्ड एंड कंप्रेस्ड एयर। फिर सेपरेटर नाम का एक जो कंपोनेंट है ये कार्बन डाइऑक्साइड को अलग करेगा, ये वाला पार्ट, और यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड अलग होगी बच्चों वो सॉलिड फॉर्म में बाहर आएगी, यानी ड्राई आइस बाहर आएगी। ड्राई आइस का मतलब होता है सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद ये जो लिक्विड एयर है ये यहां पे इसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होगा बच्चों। अभी मैंने जो बताया था ना आपको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, यहां पे इसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होगा। आर्गन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन ये सारी अलग अलग हो जाएंगी क्योंकि इन सब का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो अलग अलग है और इनके जो बॉइलिंग पॉइंट है वो यहाँ पे दे रखे हैं। ये देखिए लास्ट में ऑक्सीजन बच जाएगी हमारे पास, ये देखिए दे रखे हैं। ऑक्सीजन का -183 है, आर्गन का -186 है, नाइट्रोजन का -196 है। तो सबसे पहले हमें कौन सी ऑब्टेन होगी, नाइट्रोजन ऑब्टेन होगी, उसके बाद हमें आर्गन मिलेगी और लास्ट में जो रह जाएगी, वो होगी हमारी ऑक्सीजन गैस। तो इस मेथड से हमने एयर के अलग अलग कंपोनेंट्स को अलग कर दिया है। आगे का जो मेथड है इसमें हमें प्योर कॉपर सल्फेट को इम्प्योर कॉपर सल्फेट में से निकालना है, यानी किसी भी सॉलिड क्रिस्टल, किसी भी सॉलिड कंपाउंड को प्योरीफाई कैसे करना है। आपके पास एक सैंपल है जो कॉपर सल्फेट का सैंपल है, लेकिन इसके अंदर अशुद्धियां हैं, इसके अंदर इंप्योरिटीज हैं, तो आप इसमें से प्योर, बिल्कुल प्योर कॉपर सल्फेट को कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे क्रिस्टल्स की फॉर्म में, वो किया जाएगा, ये काम किया जाएगा क्रिस्टलाइजेशन मेथड की हेल्प से। ठीक है, this can be done with the help of crystallization method. तो क्रिस्टलाइजेशन मेथड में हम क्या करेंगे, यहां पे हम कॉपर सल्फेट के इंप्योर सैंपल में से प्योर कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स बनाना सीखेंगे। कैसे? पहले तो 5 ग्राम इंप्योर कॉपर सल्फेट एक चाइना डिश में लीजिए और जितना कम हो सके उतने पानी में इसको घोलिए। फिर उसको फिल्टर कीजिए, जो थोड़ी बहुत इंप्योरिटीज होंगी, बड़ी बड़ी इंप्योरिटीज होंगी, वो अलग निकल जाएंगी। अब कॉपर सल्फेट को पानी गर्म कीजिए, इस कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को गर्म कीजिए ताकि पानी इवेपोरेट हो जाए, सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाए। अब इस सॉल्यूशन को फिल्टर पेपर से कवर कर दीजिए, फिल्टर पेपर से कवर कर दीजिए इसको, और इसको एक दिन के लिए रूम टेम्परेचर पे छोड़ दीजिए। अगले दिन जब आप उसको आके चेक करोगे तो आपको कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स, ब्लू कलर के क्रिस्टल्स आपको दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। और वो जो कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स आपको मिले हैं वो प्योर कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स हैं, क्योंकि इम्प्योर कॉपर सल्फेट आएगा ही नहीं क्रिस्टल्स के फॉर्म में।
तो इस प्रोसेस का नाम है क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस। ठीक है बच्चों, क्रिस्टलाइजेशन मेथड का इस्तेमाल सॉलिड्स को प्योरीफाई करने के लिए किया जाता है। जैसे कि जो सॉल्ट हम सी वाटर से ऑब्टेन करते हैं उसके अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज होती हैं, उसकी इंप्योरिटीज को अलग करने के लिए हम क्रिस्टलाइजेशन मेथड का यूज कर सकते हैं। क्रिस्टलाइजेशन मेथड में हम प्योर सॉलिड को क्रिस्टल्स की फॉर्म में बाहर निकालते हैं सॉल्यूशन से। क्रिस्टलाइजेशन मेथड जो है वो सिंपल इवेपोरेशन से ज्यादा बेहतर होता है। क्यों? क्योंकि पहली बात तो कुछ सॉलिड्स ऐसे होते हैं जो इवेपोरेशन प्रोसेस के दौरान डिकम्पोज हो जाते हैं, कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन कर लेते हैं। जैसे कि शुगर, शुगर को गर्म करने पे वो चार्ड हो जाएगी, काले रंग की हो जाती है। कुछ इंप्योरिटीज डिसॉल्व रह जाती हैं फिल्ट्रेशन के बावजूद भी सॉल्यूशन में, और जब इवेपोरेशन पूरी होती है और हमें सॉलिड मिलता है तो तब भी उस सॉलिड के अंदर कुछ इंप्योरिटीज रह जाती हैं। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन मेथड में हम उसके क्रिस्टल्स बना देते हैं और क्रिस्टल फॉर्म में कोई भी इंप्योरिटी नहीं आएगी, इसलिए इंप्योरिटीज ज़्यादा अच्छे से सेपरेट आउट हो जाती हैं क्रिस्टलाइजेशन मेथड में। इसके यूज प्योर सॉल्ट को ऑब्टेन करने के लिए सी वाटर से, separation of crystals of alum from impure samples. अगर आपको प्योर फिटकरी, प्योर एलम ऑब्टेन करना है इंप्योर एलम से, तो उसके लिए भी इस मेथड का यूज किया जा सकता है। तो ऊपर दिए गए मेथड से हम मिक्सचर्स को, मिक्सचर क्या होते हैं बच्चों? इंप्योर सब्सटेंसेस जिनके अंदर अलग अलग तरह के पार्टिकल्स होते हैं, उनको सेपरेट कर सकते हैं। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी ने एडवांसमेंट किया है, अलग अलग तरह की सेपरेशन टेक्निक्स अब हम यूज करना सीख रहे हैं। जैसे शहरों में जो ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई होता है उसका एक फ्लो चार्ट आपको अभी दिखाया जाएगा। इस फिगर में आपको बताया गया है कि ड्रिंकिंग वाटर को कैसे साफ किया जाता है शहरों में। तो ये सेटअप आपको दिखाता है। इस सेटअप में आपको बताया जाता है कि आपके घर में जो सप्लाई का पानी आता है, आपके घर में जो पीने लायक पानी आता है, वो किन किन प्रोसेसेस के जरिए साफ किया जाता है। सबसे पहले ये है रिजर्वोयर, यानी जहां से पानी लिया जाता है, जैसे कोई नदी है या नाला है, जो कोई भी चीज़ है। उसके बाद उसको सेडिमेंटेशन टैंक में डाला जाता है। सेडिमेंटेशन टैंक में बच्चों क्या होता है, इस पानी को कुछ टाइम तक अनडिस्टर्ब्ड छोड़ दिया जाता है, जिससे कुछ सब्सटेंसेस नीचे बैठ जाते हैं, जैसे रेत, कंकड़, पत्थर या बड़ी बड़ी जो इंप्योरिटीज हैं वो नीचे बैठ जाती हैं। इस प्रोसेस को कहा जाता है सेडिमेंटेशन। उसके बाद ऊपर वाले लिक्विड को अलग कर लिया जाता है, अलग से टैंक में डाला जाता है। नीचे तो इंप्योरिटीज रह जाती हैं, ऊपर के साफ हुए पानी को लोडिंग टैंक में डाला जाता है। लोडिंग टैंक में स्टूडेंट्स एक एड्सॉर्बेंट डाला जाता है, जैसे कि फिटकरी, एलम वगैरह। इससे क्या होता है, जो छोटे मोटे पार्टिकल्स अभी भी लिक्विड के अंदर घुले हुए हैं वो भी भारी होके या तो एलम के आसपास चिपक जाते हैं या फिर नीचे बैठ जाते हैं। उसके बाद इस लोडिंग टैंक से निकलने वाले पानी को मिट्टी की कई लेयर्स में से गुजारा जाता है, सैंड, ग्रेवल, कोर्स ग्रेवल की लेयर्स में से गुजारा जाता है और इसको एक टैंक में डाला जाता है जिसको क्लोरिनेशन टैंक कहा जाता है। इस क्लोरिनेशन टैंक के अंदर इस पानी में क्लोरीन गैस पास करवाई जाती है। क्लोरीन गैस पानी के अंदर मौजूद हार्मफुल जर्म्स को मार देती है क्योंकि ये डिसइंफेक्टेंट का काम करती है, और फिर उस प्योर पानी को हमारे घरों में सप्लाई कर दिया जाता है। आगे समझते हैं बच्चों फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस क्या होते हैं, अगला टॉपिक हमारा। देखिए फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं, केमिकल चेंजेस क्या होते हैं, ये हमें पढ़ना है। कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं आसानी से, जैसे कि colour, hardness, rigidity, fluidity, density, melting point, boiling point, ये सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। ठीक है, फिजिकल चेंज जैसे कि अगर मैं किसी सब्सटेंस को सॉलिड से लिक्विड बना रहा हूं, लिक्विड से गैस बना रहा हूं, तो मैं उस सब्सटेंस को चेंज नहीं कर रहा, मैं सिर्फ उसकी स्टेट चेंज कर रहा हूं। तो inter conversion of state is an example of physical change. ठीक है, क्योंकि इस चेंज में कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता, सब्सटेंस का केमिकल नेचर चेंज नहीं होता, सब्सटेंस का केमिकल नेचर वैसा ही रहता है। ठीक है, जैसे आइस, वाटर और वाटर वेपर तीनों एक ही सब्सटेंस है, H2O, इनका केमिकल नेचर अलग अलग नहीं है। वाटर और कुकिंग ऑयल दोनों लिक्विड्स हैं, लेकिन इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज एक दूसरे से अलग हैं। इसका मतलब वाटर और कुकिंग ऑयल की जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो एक दूसरे से अलग होंगी। ठीक है, जैसे कि हमें पता है ऑयल जो होता है वो एयर में बर्न करता है, जबकि वाटर आग को बुझा देता है। ये एक केमिकल प्रॉपर्टी है जो ऑयल और वाटर को एक दूसरे से अलग अलग बनाती है। बर्निंग की बात करें, जब भी हम किसी चीज को जलाते हैं, जब भी हम किसी चीज की कंबशन करते हैं, तो इसका मतलब एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन के साथ हम उसकी रिएक्शन कर रहे होते हैं। तो क्योंकि हम उसकी केमिकल रिएक्शन कर रहे हैं, क्योंकि हम उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज को चेंज कर रहे हैं, so it will be called a chemical change. ठीक है, केमिकल चेंज को केमिकल रिएक्शन भी कहा जाता है। जब हम कैंडल को बर्न करते हैं तो फिजिकल और केमिकल दोनों चेंजेस होते हैं। कैसे? जब हम कैंडल को बर्न करते हैं तो वैक्स का पिघलना एक फिजिकल चेंज होता है, क्योंकि वहां पे स्टेट चेंज हो रही है, सॉलिड वैक्स लिक्विड बन रहा है, वो एक फिजिकल चेंज है। लेकिन जब हम उसको जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ऑक्सीजन गैस यूज होती है, ये एक केमिकल चेंज का एग्जांपल है। तो अगर कोई आपसे कहे बर्निंग ऑफ कैंडल तो ये chemical change, melting of wax कहे तो ये क्या कहलाएगा, एक फिजिकल चेंज। अगर मैं आपको फिजिकल और केमिकल चेंज में फर्क करने का एक छोटा सा पॉइंट दूं तो सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ डिफरेंस फिजिकल और केमिकल चेंजेस में होता है formation of new substance with new chemical properties. एक नया सब्सटेंस नई केमिकल प्रॉपर्टीज के साथ तैयार होता है केमिकल चेंज के बाद, जबकि फिजिकल चेंज में सब्सटेंस का कलर, से साइज, शेप, ये चीजें तो चेंज हो जाती हैं, लेकिन उसका केमिकल फॉर्मूला, उसका केमिकल नेचर चेंज नहीं हो पाता है। आगे आपके आता है प्योर सब्सटेंसेस के बारे में। देखिए अब तक जो हमने ऊपर चैप्टर पढ़ा ना वो इम्प्योर सब्सटेंसेस यानी मिक्सचर्स के बारे में था। हमने मिक्सचर्स के टाइप पढ़े, हमने मिक्सचर्स को अलग करना सीखा। अब हम पढ़ेंगे प्योर सब्सटेंसेस के बारे में। मैंने आपको चैप्टर की शुरुआत में भी बताया था प्योर सब्सटेंसेस दो तरह के होते हैं, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। इन दोनों में प्राइमरी डिफरेंस क्या है? जैसे कि हाइड्रोजन ये एक एलिमेंट है, वाटर ये एक कंपाउंड है। अगर दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स से मिलके कोई सब्सटेंस बनता है तो उसको क्या कहा जाता है? कंपाउंड कहा जाता है। बात करते हैं एलिमेंट्स की। रॉबर्ट बॉयल पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने एलिमेंट टर्म को यूज किया था 1661 में। एंटोइन लॉरेंट लेवोशियर ये फ्रेंच केमिस्ट थे जिन्होंने एलिमेंट की एक्सपेरिमेंटल डेफिनेशन हमारे सामने रखी थी। इन्होंने कहा था एलिमेंट एक बेसिक फॉर्म ऑफ मैटर है जिसको सिंपल सब्सटेंस में ब्रेक नहीं किया जा सकता केमिकल रिएक्शन करके। ये डेफिनेशन आप भी यूज कर सकते हैं। एलिमेंट्स के आगे तीन टाइप्स होते हैं, मेटल्स, नॉन मेटल्स और मेटलॉइड्स। मेटल्स, नॉन मेटल्स और मेटलॉइड्स की प्रॉपर्टीज आपको काफी कराई गई थी क्लास 8 में, दोबारा बता देते हैं आपको। मेटल्स जो होते हैं उनमें लस्टर होता है, चमक होती है, सिल्वरी ग्रे या गोल्डन येलो कलर के होते हैं, हीट और इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं, डक्टाइल यानी वायर्स में चेंज किया जा सकता है हैमरिंग करके, मेलिएबल यानी थिन शीट्स में चेंज किया जा सकता है हैमर करके, सोनरस यानी किसी हार्ड सब्सटेंस से ठोके जाने पे, मारे जाने पे वो टन यानी रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो ये मेटल्स की प्रॉपर्टीज होती हैं। मेटल्स के एग्जांपल्स हैं gold, silver, copper, iron, sodium, potassium. Mercury अकेला मेटल है जो कि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है। तो ये आपने पहले भी पढ़ा है, क्लास 8 में भी आपको पढ़ाया होगा आपके टीचर ने, that mercury is the only liquid metal at room temperature. Room temperature पे ओनली लिक्विड मेटल मरकरी ही होता है। नॉन मेटल्स जो होते हैं उनमें कई कलर्स पाए जाते हैं। वो अक्सर नॉन मेटल्स, अक्सर सारे नहीं, अक्सर नॉन मेटल्स हीट और इलेक्ट्रिसिटी के पुअर कंडक्टर होते हैं, लेकिन ग्रेफाइट जो कि कार्बन का एक फॉर्म है वो गुड कंडक्टर होता है। जो नॉन मेटल्स होते हैं वो लस्ट्रस, सोनरस और मेलिएबल नहीं होते। नॉन मेटल्स के example hydrogen, oxygen, iodine, carbon, bromine, chlorine, ये एग्जाम्पल्स हैं इसके। ठीक है, कुछ एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टीज मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों से मिलती हैं उनको कहा जाता है मेटलॉइड्स, जैसे कि बोरॉन, सिलिकॉन और germanium are examples of metalloids. ठीक है बच्चों, यहां पे इसने क्या कहा है देखिए, do more to know में 100 से ज्यादा एलिमेंट्स के बारे में आज हमें पता है। 92 जो एलिमेंट्स है वो नेचुरल अकरिंग है, बाकी जो मैन मेड है, नेचर में नहीं मिलती, हमने उनको बनाया है। ज्यादातर जो एलिमेंट्स अर्थ पे पाए जाते हैं वो सॉलिड होते हैं। 11 एलिमेंट्स गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं रूम टेम्परेचर पे। 2 एलिमेंट्स पाए जाते हैं लिक्विड स्टेट में, मरकरी और ब्रोमीन। ब्रोमीन नॉन मेटल होता है और मरकरी मेटल होता है। लिक्विड मेटल भी एक ही होता है मरकरी, और लिक्विड नॉन मेटल भी एक ही होता है ब्रोमीन। ठीक है, गैलियम और सीजियम ये रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा ज्यादा गर्म करने पे लिक्विड बन जाते हैं। ठीक है, गैलियम और सीजियम ये काफी रिएक्टिव नॉन मेटल्स होते हैं, सॉरी। आगे बात करते हैं कंपाउंड्स की। एक ऐसा सब्सटेंस जिसको दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स को केमिकली रिएक्ट करके बनाया जाता है फिक्स्ड रेशो में, जैसे H2O में, ठीक है, एक वाटर मॉलिक्यूल के अंदर दो पार्ट्स तो, दो एटम्स तो हाइड्रोजन के होंगे, एक ऑक्सीजन का होगा। अगर मैं HO3 लिखूं तो वो वाटर नहीं कहलाएगा, वो कोई अलग कंपाउंड बन जाएगा या फिर बन ही नहीं पाएगा कोई भी कंपाउंड। ठीक है, तो फिक्स्ड रेशो में जब दो एलिमेंट्स को एक दूसरे के साथ कंबाइन किया जाता है तब वो क्या बना देते हैं, कंपाउंड बना लेते हैं। यहाँ पे एक एक्टिविटी है 2.10, बहुत ही ध्यान से समझिएगा बच्चों, क्योंकि ये डिफिकल्ट एक्टिविटीज में से एक है। इस एक्टिविटी की हेल्प से आपको कंपाउंड्स और मिक्सचर्स हम पहले पढ़ चुके हैं चैप्टर में, और कंपाउंड्स मैंने अभी आपको बताया है, उन दोनों में डिफरेंस बताया गया है। ठीक है, तो मैं साथ साथ आपको ऑब्जर्वेशन बताऊंगा, साथ साथ हमें क्या सीखने को मिलता है वो बताऊंगा। तो सबसे पहले इसने क्या किया है, बच्चों को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया है। ठीक है, ग्रुप 1 के बच्चों को देखो, ग्रुप 1 को भी और ग्रुप 2 को भी आयरन फिलिंग यानी लोहे का चूरा और सल्फर पाउडर, ये दो चीजें दी हैं। ठीक है, ग्रुप 1 को भी ग्रुप 2 को भी। ग्रुप 1 को क्या करना है, आयरन फिलिंग और सल्फर पाउडर को एक दूसरे से के साथ मिक्स करना है, यानी मिक्सचर बना देना है इनका। ठीक है, और ग्रुप 2 को क्या करना है, आयरन फिलिंग्स और सल्फर पाउडर को मिक्स करके स्ट्रोंगली हीट करना है और फिर मिक्सचर को कूल करना है। तो इससे क्या होगा, ग्रुप 1 में तो क्या रहेगा, आयरन जिसका सिंबल Fe होता है और सल्फर ऐसे अलग अलग रहेगा, वो एक मिक्सचर है स्टूडेंट्स, ये एक मिक्सचर है। ग्रुप 1 के पास मिक्सचर है। ग्रुप 2 ने क्या किया, केमिकल रिएक्शन कर दिया, Fe और S को हीट कर दिया इसने और क्या बना दिया, FeS बना दिया, एक नया कंपाउंड बना दिया इसने, जिसका नाम हम प्यार से रखते हैं फेरस सल्फाइड। ठीक है बच्चों, its name is ferrous sulphide, ये फेरस सल्फाइड कहलाएगा हमारा। तो ग्रुप 2 के पास तो है एक कंपाउंड, क्योंकि उसने हीट करके कंपाउंड बना दिया। ग्रुप 1 के पास है एक मिक्सचर Fe और S का अलग अलग, इसमें Fe और S अलग अलग हैं और यहां पे इसने ग्रुप 2 ने इन दोनों को हीट करके एक ही बना दिया है, एक ही सब्सटेंस बना दिया है, कंपाउंड बना दिया है। अब क्या करना है आपको, अब आपको इन दोनों के पास यानी Fe plus S के पास भी और FeS के पास भी आयरन लेके जाना है, सॉरी मैग्नेट लेके जाना है। तो यहां पे क्या होगा, जब आप इसके पास मैग्नेट को लेके आएंगे, एक मैग्नेट को लेके आएंगे, तो जो आयरन का पार्ट है ना, आयरन जो है वो मैग्नेट के साथ चिपक जाएगा और यहां पे मैग्नेट के साथ कुछ भी नहीं चिपकेगा। तो इससे क्या पता चलता है हमें, इस एक्टिविटी से क्या पता चलता है कि जो मिक्सचर्स होते हैं वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स की प्रॉपर्टी शो करते हैं, जबकि कंपाउंड्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स की प्रॉपर्टी शो नहीं करते। हम सबको पता है लोहा चुंबक की तरफ अट्रैक्ट होता है। लोहे की ये प्रॉपर्टी मिक्सचर में तो दिखाई दे रही है लेकिन कंपाउंड में दिखाई नहीं दे रही। तो कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टीज जिनसे वो बनाए गए हैं, जिस सब्सटेंस से उनको बनाया गया है, उन सब्सटेंस की प्रॉपर्टीज विजिबल होती हैं मिक्सचर्स में और डिसअपियर हो जाती हैं उनके कंपाउंड बनने के बाद। इसी चीज को दोबारा पढ़ते हैं हम। हमें क्या करना है, आपकी बार कार्बन डाइसल्फाइड डालना है।
और अच्छे से उसको मिला देना है। कार्बन डाइसल्फाइड डाल के हमें अच्छे से क्या करना है, उसको मिला देना, उस सब्सटेंस को अच्छे से मिला देना है हमें। तो अब हम देखेंगे, क्या देखेंगे, देखिए जब आप Fe plus S यानी मिक्सचर को डालेंगे ना, इसके अंदर जब आप डालेंगे ये हमारा कार्बन डाइसल्फाइड CS2 होता है कार्बन डाइसल्फाइड, जब ये डालेंगे तो क्या होगा, जो सल्फर है ना बच्चों वो कार्बन डाइसल्फाइड में घुल जाएगा और बाद में प्रेसिपिटेट्स बन के अलग अलग दिखाई देने लगेगा। लेकिन FeS जब आप इसके अंदर कार्बन डाइसल्फाइड डालेंगे तो कोई भी फर्क आपको महसूस नहीं होगा। तो सल्फर के कार्बन डाइसल्फाइड में घुलने की जो टेंडेंसी है वो शो हो रही है मिक्सचर में और शो नहीं हो पा रही कंपाउंड में। दोबारा फिर वही चीज़ प्रूव होती है। क्या चीज़ प्रूव होती है कि मिक्सचर में कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टीज विजिबल होती हैं, जबकि कॉन्स्टिट्यूएंट की प्रॉपर्टीज डिसअपियर हो जाती हैं कंपाउंड बनने के बाद। तीसरी प्रोसेस भी हमें यही प्रूव करेगी। क्या करना है आपकी बार, आपको मिक्सचर में भी Fe plus S में भी और FeS में भी आपको क्या करना है, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डालना है आपको। ठीक है, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड आपको इसके अंदर डालना है। ठीक है, तो क्या होगा बच्चों, इस चीज पे हम ध्यान देंगे कि क्या होगा यहाँ पे। तो ऐसे में आपका ऑब्जर्वेशन देखिए क्या होगा वो मैं आपको बताता हूं। जब आप Fe plus S इसके अंदर HCl डालेंगे तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। हाइड्रोजन गैस की पहचान होती है it burns with a popping sound. जब आप हाइड्रोजन गैस के पास लेके आते हैं बर्निंग मैचस्टिक को, तो बर्निंग मैचस्टिक पॉप साउंड के साथ बुझ जाती है। और अगर आप FeS के अंदर HCl डालेंगे तो आपको H2S gas बाहर निकलती हुई मतलब ऑब्जर्व होगी। देखिए ये दोनों जो गैसेज हैं, H2 भी कलरलेस ओडरलेस होती है, H2 जो होती है कलरलेस तो होती है लेकिन इसके अंदर सड़े हुए अंडों की स्मेल आती है। तो आपको एक ऐसी गैस बाहर निकलती हुई नजर आएगी which has a smell of rotten eggs. ठीक है, तो यहां से भी हमें वही चीज प्रूव होती है। तो मिक्सचर्स और कंपाउंड्स का डिफरेंस, पहली बात तो एलिमेंट्स और कंपाउंड्स को मिक्स करके किसी भी रेशो में मिक्सचर बनाया जा सकता है, जबकि एलिमेंट्स की केमिकल रिएक्शन करके कंपाउंड बनाया जाता है। ध्यान रखें इस बात का। मिक्सचर में वेरिएबल कंपोजिशन होती है, कंपाउंड की कंपोजिशन फिक्स होती है। जैसे कि अगर मिक्सचर मान लीजिए मैंने कोई मिक्सचर बनाना है, फॉर एग्जांपल शुगर सॉल्यूशन बनाना है मेरे को, तो अगर मैं एक गिलास पानी में 4 चम्मच चीनी घोल दूंगा तो वो भी वो शुगर सॉल्यूशन होगा। अगर मैं एक गिलास पानी में 2 चम्मच चीनी घोलूंगा तो भी वो शुगर सॉल्यूशन ही कहलाएगा। तो मिक्सचर में कंसंट्रेशन और कंपोजिशन की जो रेशो है, कंपोनेंट्स की जो रेशो है वो अलग अलग हो सकती है, जबकि कंपाउंड्स में वो फिक्स्ड होती है। जैसे H2O में हाइड्रोजन और वाटर की रेशो 2:1 ही होनी चाहिए। मिक्सचर में कॉन्स्टिट्यूएंट्स अपनी प्रॉपर्टी शो करते हैं, कंपाउंड्स में नहीं करते। कॉन्स्टिट्यूएंट्स को सेपरेट किया जा सकता है फिजिकल मेथड्स में से, मिक्सचर्स में से, लेकिन कंपाउंड्स में से सेपरेट करने के लिए केमिकल रिएक्शंस करवानी पड़ती हैं।
तो यहाँ पे ये जो पूरा है ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है बच्चों। यहाँ पे ये आपको एक डायग्राम दिखा रखा है। मैटर को सब डिवाइड किया जाता है प्योर और इम्प्योर सब्सटेंसेस में, यानी प्योर सब्सटेंसेस और मिक्सचर्स में। मिक्सचर्स के दो टाइप्स हैं, होमोजीनस और हेट्रोजीनस मिक्सचर्स। प्योर सब्सटेंसेस के दो टाइप्स हैं, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स में क्या डिफरेंस है ये भी आप स्टडी करें। होमोजीनस और हेट्रोजीनस मिक्सचर्स में वैसे मैं आपको चैप्टर के दौरान ये बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी आप अच्छे से इनको अच्छे से डिस्कस करें। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक आपका ये चैप्टर खत्म होता है, वीडियो हमारा खत्म होता है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाएं। स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें, क्योंकि आपके लिए काफ़ी एफर्ट्स हम करते हैं, तो आपके लाइक्स हमारे लिए काफ़ी वैल्यूएबल हैं। Thank you बच्चों।